हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं संतोष वर्मा, आपका अपने चैनल Santoshi future classes में आप सभी का स्वागत है। इससे पहले हमने दो वीडियो प्रीवियस ईयर पेपर के, जो आपका आर ओ ए आर ओ में साठ नंबर का हिंदी आएगा, उससे रिलेटेड हम प्रीवियस ईयर जितने भी क्वेश्चन आए हैं वो सभी का वीडियो हम लाते हैं। यहाँ पर आपको यह ध्यान रखना चाहिए, मैं यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके जल्दी जल्दी क्वेश्चन नहीं दिखाता, मैं यहाँ पर आपको याद कराने की पूरी कोशिश करता हूँ कि इसी वीडियो में आप लास्ट तक देखिए और पूरा आपको याद हो जाए, मतलब आप रट लिए, ठीक है। चाहे जैसे साम दाम दंड भेद अख्तियार करके, मतलब कुछ भी करके आप याद कर लें, ठीक है, यही होता है। तो आज अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, जो कि ये भी आपका दस नंबर का पूछा जाएगा, तो ठीक है। तो इसमें हमारा चार से पाँच वीडियो आएगा लगभग, ठीक है। तो चलिए हम जितने भी क्वेश्चन, आज हम साठ क्वेश्चन लाए हैं, तो साठ क्वेश्चन में जितने भी ऑप्शन रहते हैं उसको भी हम एक्सप्लेन करेंगे। तो थोड़ा सा समय लगेगा ज़्यादा, लेकिन उससे घबराइएगा मत, ये देखिएगा हमको याद हो रहा है कि नहीं, ठीक है। इसके बाद आपके पास अगर बुक होगी तो ये आपका प्रीवियस ईयर का, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं, पूरा आपको कॉन्फिडेंस आएगा, ठीक है। तो चलिए हम बिना किसी देरी के आज शुरू करते हैं दूसरा टॉपिक, ठीक है। और जो नए विजिट करें हैं चैनल पे, हम उनको बता देना चाहते हैं हमारा प्रीवियस ईयर का घटना चक्र पूर्वावलोकन वहाँ पे चल रहा है, ठीक है, इसी चैनल पर आपका, और वहाँ पर आप जाके विजिट करके देख सकते हैं। सब कुछ क्वेश्चन हम याद करवाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। नंबर ऑफ क्वेश्चन भले ही कम रहे लेकिन हम पूरा याद करवाते हैं जितने भी क्वेश्चन हैं। तो चलिए हम बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। हाँ, एक बात और करना है, जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो को लाइक कर देंगे, ठीक है। आप सब सब्सक्राइब नहीं करते, मैं प्लीज़, मुझको मोटिवेशन मिलता है अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं, ठीक है। अगर आपको लगे कि हाँ हमको याद हो रहा है तभी करिए, कोई ज़बरदस्ती नहीं है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन, जिसका उत्तर देकर खंडन किया गया हो। अब देखिए वीडियो पॉज करके आप इसका आंसर दीजिए, फिर मैं आपको देता हूँ। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। जिसका उत्तर देकर खंडन किया गया हो तो उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं प्रत्ययुक्त। तो ये उसका, इसको कहते हैं प्रतियुक्त। आप सोचेंगे हाँ प्रतियुक्त, इसको याद कर लेंगे। अब कहेंगे वृत्तित क्या कहते हैं? विवृत। तो विवृत क्या कहते हैं? जैसे किसी की कही हुई बात, कोई बात कहा, इसके बाद उसको अपनी बुद्धि लगा के उसको अर्थ लगाना, ठीक है।
जैसे किसी ने कोई बात कहा, उसके बाद आप उसको उसको अपने तरफ से इंटरप्रेट करिए, ठीक है, यही होता है विवृत। याद रखिएगा ये विवृत होता है। प्रत्युत्तर क्या होता है, जैसे क्लास चल रही है, एक बच्चे ने सर को आंसर दे दिया, तो मतलब उसके बाद दूसरे ने उसको उसको आंसर दे दिया, ठीक है। उत्तर मिलने पर दिया हुआ उत्तर, मतलब एक बच्चे का जो आंसर उत्तर मिल गया था तो दूसरे बच्चे का भी मिल गया था, यही होता है प्रत्युत्तर। याद रखिएगा पत्र प्रत्युत्तर। मैं आपको एग्जाम्पल इसलिए लेता हूँ, हो सकता है किसी क्वेश्चन में आपको पेपर में जब बैठे हैं तो वहाँ पे एग्जाम्पल क्लिक कर दे, ठीक है। तो अगर आपको वहाँ पे एक क्वेश्चन सही हो जाता है तो मैं अपने आप को बहुत मतलब सही समझूंगा कि हाँ मैंने आपको याद करवा दिया, ठीक है। चलिए प्रत्युच्चार किसको कहते हैं, चार है, देखिए यहाँ पे चार लिखा है। चार का मतलब क्या होता है, उच्चारण। याद रखिए उच्चारण, जिसका पुनः उच्चारण करना, ठीक है। किसी चीज़ का पुनः उच्चारण करना, किसी चीज़ का जैसे उच्चारण हुआ है तो कह रहे नहीं ये उच्चारण सही नहीं है, आप दूसरा उच्चारण करिए। तो किसी चीज़ का जब दोबारा उच्चारण होता है, पुनः उच्चारण, तो उसको प्रत्युच्चार कहते हैं। तो आपका सही कौन सा है, आपका सही है ये वाला, ठीक है, प्रत्युक्त, ठीक है। तो चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। उत्तर देकर खंडन करने के लिए एक शब्द है। तो उत्तर दिए और आप खंडन कर दिए, मतलब उत्तर देना ये मतलब नहीं कि पॉजिटिव भी उत्तर दे, निगेटिव भी उत्तर दे सकते हैं, लेकिन उत्तर देकर तो उसको क्या कहते हैं, प्रत्युक्त। अगर आप किसी को उत्तर देकर उसका खंडन कर दे रहे हैं तो आप कहेंगे प्रत्युक्त। कि कोई भी बात हो आप उत्तर दीजिए, उसका खंडन कर दिए तो प्रत्युक्त होता है। डिबेट में जैसे नहीं होता, डिबेट टीवी में चलता नहीं है डिबेट, तो कोई उत्तर देके उसका खंडन कर दिया तो प्रत्युक्त। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अज का अर्थ नहीं है। अब पूछिए कि अज का जो अर्थ है वो क्या होगा, बताइए, वीडियो पॉज करके आप बताइए, इसके बाद मैं खुद ही बताता हूँ। देखिए अज का अर्थ क्या नहीं है, जिसका जन्म ना हुआ हो, जिसका जन्म नहीं हुआ हो, इसमें आंसर होगा मोती। अब देखिए मुझे याद करवाना है। अब देखिए जिसका जन्म ना हुआ हो वो क्या कहलाता है, अज कहलाता है। याद करिएगा अज कहलाता है। अब देखिए ब्रह्मा विष्णु महेश, क्या अभी आप कोई सीरियल उरियल देखे हैं टीवी वीवी में कि, कि किसी ने देखा है कि ब्रह्मा जी पैदा हो रहे हैं या विष्णु जी पैदा हो रहे हैं, मतलब पैदा हुए थे, तो बहुत रेयर केस में कहीं मिल जाता है। इन सबको भगवान माना जाता है, तो इनका जन्म ये सब माना जाता है नहीं हुआ है। तो ब्रह्मा विष्णु महेश, ठीक है, ये लोग भगवान हैं, तो इनको भी अज बोला जाता है। दशरथ के पिता, तो दशरथ के पिताजी हैं।
उनको भी अज माना जाता है। तो आपका अज का अर्थ नहीं है मोती, ठीक है। तो मतलब अज, आ लिखा गया है, जा लिखा गया है, ठीक है। जा मतलब, जा मतलब जन्म, ठीक है। तो जा मतलब जन्म, आ जन्म लिखा गया, आ जन्म, आ मतलब नहीं जन्म, जिसका जन्म ना हुआ हो, इसीलिए याद रखिएगा। अगर अज आ जाए तो अजा माने जन्म, आ माने जिसका जन्म ना हुआ हो, आ जन्म, ठीक है। तो कौन हो सकता है? ब्रह्मा, विष्णु, महेश, दशरथ जी के पिता, ठीक है। तो इतना आपको याद रखना होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। आप बिलीव मानिए, मैं आपको पेपर तक जितने भी, अभी तो हम सिर्फ एक एक टॉपिक का लेकर चल रहे हैं, जैसे हमने वर्तनी दो वीडियो डाला है, जाके उसको देख लेंगे तो आपको पूरी वर्तनी रट जाएगी, उसमें उतना क्वेश्चन आया ही था तो दो ही वीडियो हो पाया, ठीक है। तो अगर अभी हम बर्तनी डाल रहे हैं, इसके बाद एक मतलब सॉरी मतलब एक एक टॉपिक का डाल रहे हैं, इसके बाद हम मिक्स कर देंगे पूरा, ठीक है। दस दस क्वेश्चन हर टॉपिक का डालेंगे, ठीक है। तो पेपर तक हम कम से कम टारगेट हमारा है कि चालीस पचास आपको वीडियो हिंदी का प्रोवाइड कर दिया जाए। चालीस पचास वीडियो में आपको पूरा आपका फिफ्टी फाइव प्लस, अगर अच्छा किस्मत रहेगा तो सिक्सटी आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, आ जाता है सिक्सटी, ठीक है। तो सिर्फ आप मेरे साथ बने रहिए बस, ठीक है। एक अच्छा सा नीचे कमेंट किया करिए, ठीक है। अच्छा लगता है आप सब जब पॉजिटिव कमेंट करते हैं, ठीक है। और मैं सभी कमेंट को पढ़ता हूँ, ठीक है। जो स्त्री सूर्य भी ना देख सके के लिए एक शब्द है, तो ये सब आप जानते ही होंगे, ये बहुत बार आप, आप पेपर में होगा, आज सूर्य ममपस्या, ठीक है। अब देखिए विदुषी किसको कहते हैं, याद रखिएगा। विदुषी जो स्त्री किसी विषय के बारे में अच्छी सी तरह से जानती हो तो वो क्या कहलाती है, विदुषी। क्या कहलाएगा? विदुषी। जो किसी विषय के बारे में, जैसे हमारी श्रीमती निर्मला सीतारमण, तो वो किस विषय के बारे में जानती है, वो इकोनॉमिक्स के बारे में जानती हैं अच्छी तरह से, इसीलिए वो इकोनॉमिक्स में ये मतलब फाइनेंस मिनिस्ट्री उनको मिला है, तो वो विदुषी हैं। किस प्रकार के विदुषी हैं? क्योंकि वो इकोनॉमिक्स के बारे में जानती हैं, ठीक है, इसलिए विदुषी। अब शास्त्रज्ञ किसको कहते हैं? शास्त्राज्ञा बताइए। देखिए शास्त्राज्ञा मतलब अगर लिखा गया है ज्ञा मतलब बड़ा लगाया गया शास्त्राज्ञ ज्ञा, तो मतलब कोई स्त्री के बारे में लगभग बात हो रही है। जिस इस, जिस जो स्त्री शास्त्र में ज्ञाता हो उसी को हम शास्त्राज्ञा कहते हैं। शास्त्र में ज्ञाता की स्त्री को शास्त्राज्ञा कहते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इसको तो आपको पता चल गया ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं पांचवा क्वेश्चन।
अब देखिए वही क्वेश्चन फिर आ गया कि असूर्य पश्या, तो क्या है? जो स्त्री सूर्य भी ना देख सके, अभी हम तक हम सब यही पढ़े, जो स्त्री सूर्य भी ना देख, जब सूर्य नहीं देखेगी तो मतलब वो क्या घर के एकदम अंदर ही रहेगी, हमेशा घर के अंदर ही रहेगी। तो वो ये कब होता था? बहुत पुराने ज़माने में होता था। अब ऐसा नहीं होता। अब जो करता है मतलब वो अच्छा व्यक्ति नहीं है, ठीक है, मतलब जो स्त्रियों के साथ करता है। तो रा निवास के कड़े पर्दे में रहने वाली स्त्री, ठीक है, इसको पहले बोला जाता था। तो ठीक है, जो कड़े पर्दों में रहेगी तो वो उसका सूर्य देख पाएगी? नहीं देख पाएगी। तो आपका यही हो जाएगा, इसमें और कुछ बताने लायक नहीं है। चलिए आज्ञ क्या अर्थ क्या है? अज, अभी हम क्या पढ़ें? अज। अज मतलब क्या था? जिसका जन्म ना हुआ हो। कौन थे? ब्रह्मा, विष्णु, महेश, दशरथ जी के पिता। अगर पूछा जाए दशरथ जी के पिता को क्या नाम दिया जाएगा तो अज नाम दिया जाएगा, ठीक है। ये भी पूछ लिया जिसका जन्म ना हुआ अज, ठीक है। तो पहले ही मैं बता चुका हूँ, मैं यहाँ पर आपको याद करवा दूंगा, ठीक है। मेरा काम है याद करवाना। अगर मुझे पढ़ाना होता तो यूट्यूब पे सही सही लोग पढ़ा रहे हैं, कई लोग, आप जाके वहीं भी पढ़ सकते हैं, लेकिन उसको पढ़ने का मतलब कुछ नहीं है जब तक आपको याद ना हो, ठीक है। तो चलिए हम देखते हैं अज्ञ। अज्ञ क्या होता है? अब बताइए अज्ञ, अज्ञ किसके लिए प्रयोग किया जाता है? तो क्या होता है अज्ञ मतलब क्या? छोटा आ आज्ञा लिखा गया है, ज्ञा मतलब ज्ञानी, ठीक है, और आ मतलब अज्ञानी। तो अज्ञान इसमें कौन सा होगा बताइए? जो सब कुछ जानता होगा? नहीं। जो थोड़ा बहुत मतलब कुछ भी नहीं, अज्ञानी मतलब कुछ भी नहीं जानता। जो जानता भी और नहीं जानता हो तो ये तो होगा नहीं। जो कुछ भी नहीं जानता हो उसको अज्ञ कहते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही आपको याद करना है, जो कुछ भी नहीं जानता है उसको क्या कहते हैं? अज्ञ कहते हैं। अब देखिए अज्ञ को कैसे लिखेंगे? छोटा आ ज्ञा, ठीक है। तो ज्ञा मतलब ज्ञान, आ मतलब नहीं। तो हिंदी में जब आ लग जाता है उसको मतलब ना, निगेटिव में आ जाता, तो मतलब अज्ञान। तो अज्ञान होता है ना, तो अज्ञान मतलब जो कुछ भी ना जानता हो, बस यही आपको करना है। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे लिखा गया है वह कवि जो तत्काल कविता करे, एक शब्द है जो तत्काल कविता करे। अच्छा क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा जाता है। तो उसको क्या कहते हैं? वीडियो पॉज करके बताइए, 2021 में आया है। तो उसको क्या कहते हैं? आंसू कवि, ठीक है, याद रखिएगा, उसको क्या कहते हैं? आंसू कवि बोलते हैं। जो तत्काल कविता करे वो आंसू कवि। उस और जो देखिए महाकवि क्या बोलते हैं, ये बताइए, महाकवि श्रेष्ठ, महान, जो श्रेष्ठ कवि हो उसको महान कवि कहते हैं, ठीक है। तो तत्काल कविता करने वाले को आंसू कहते हैं। ऐसे याद करेंगे, कई लोग का आंसू तत्काल आ जाता है, कोई कोई सुख दुख कुछ भी सुनते हैं उनके आंखों में आंसू आ जाता है, ठीक है। तो आंखों सुख खुशी के भी आते हैं और दुख के भी आते हैं, तो तत्काल भी आते हैं, ठीक है। तो आंसू कभी याद रखिएगा, कुछ भी बना लीजिए, ठीक बस। जिसकी आशा ना की गई हो के लिए उपयुक्त शब्द है, जिसकी आशा ना की गई हो। अब पहले देख लीजिए इसकी वर्तनी, क्योंकि वर्तनी भी, भी यही पूछ लेता है, तो वर्तनी इसका क्या होगा। तो जिसकी आशा ना की गई हो उसको क्या कहते हैं, अप्रत्याशित। बड़ा आ नहीं रहेगा, ठीक है, तो बड़ा डंडा ये नहीं रहेगा, ये एकदम सीधे रहेगा, ठीक है। अप्रत्याशित ऐसे ही लिखा जाएगा, ये मत लगाइएगा, ठीक है, नहीं तो आपका गलत हो जाएगा। अप्रत्याशित कहते हैं जिसकी आशा ना की गई हो। अब बताइए किसकी प्रत्याशा किसे कहते हैं? प्रत्याशा, प्रत्याशा कहते हैं की गई आशा, किसी के लिए आशा की गई है तो उसको प्रत्याशा कहते हैं। क्या प्रत्याशा कहते हैं। आशातीत किसे कहते हैं, बहुत बार पूछा जाता है। आशा से बहुत अधिक, आशातीत, ठीक है, जो आशा से, आशा से परे हो, ठीक है, उसको आशातीत कहते हैं। आशा कभी लिख सकता है आशा से अधिक, लिखिए, याद देखिए, आशा से अधिक या आशा से परे, ठीक है। तो आशा से परे लिखा हो तो आप क्या करेंगे, आशातीत करेंगे, ठीक है, आशातीत, ठीक है, ये हो गया। अब आशान्वित किसे कहते हैं बताइए, आशान्वित तो वो जो आशा से बंधा हुआ हो, ठीक है। तो आपके जैसे मम्मी पापा हैं वो आशा लगाए हुए हैं कि मेरा बेटा या बेटी इस बार आर ओ ए आर ओ का पेपर उन पास कर लेंगे, ठीक है। तो वो आशा से बंधे हुए हैं, उनकी आशा को आप मत तोड़िए, ठीक है। तो उसी को कहते हैं आशान्वित हैं वो, कि मेरे बच्चे इस बार आर ओ ए आर ओ का पेपर क्लियर कर लेंगे, तो वो आशान्वित हैं, ठीक है। तो आशान्वित अगर पूछे तो आपके मम्मी पापा आशान्वित हैं, ठीक है। आशातीत आशा से अधिक या परे, आप प्रत्याशित जिसकी आशा ना की गई हो। जैसे अभी किसकी आशा, आर ओ आर ओ की इतने पदों की आशा नहीं की गई थी कि इतने पद आ जाएंगे, लेकिन आप प्रत्याशित था इसीलिए तो आ गया, ठीक है। तो I hope याद हो गया होगा। चलिए हम देखते हैं जिसकी आशा ना की गई हो के लिए। अब देखिए जिसकी आशा ना की गई हो, दोबारा आ गया, कोई दिक्कत नहीं, हम फिर दोबारा पढ़ेंगे, ठीक है। अब देखिए कैसे लिखेंगे आप, तो आ प्रत्याशित, ठीक है। तो एक बात याद रखिएगा, ये बड़ा, ये यहाँ पे मंत्रा मत चढ़ाइएगा, मंत्रा मत चढ़ाइएगा यहाँ पे, ये जो यहाँ पे मंत्रा चढ़ जाता है इसको मत चढ़ाइएगा, ऐसे आप प्रत्याशित रखिएगा। बर्तनी आपका देख लीजिए, ठीक है।
तो यही आपका क्या होगा, जिसकी आशा ना की गई हो, अप्रत्याशित। आशातीत किसे कहते हैं? आशा से बहुत अधिक, ठीक है। तो जो आशा से बहुत अधिक हो उसको आशातीत कहते हैं। क्या कहते हैं? आशातीत। अग्र सोची किसे कहते हैं? जो आगे की सोचता हो। कौन सोचता है आगे की? एलोन मस्क, मस्क जो होते हैं वो आगे की सोचते रहते हैं हमेशा, ठीक है। वो उन्होंने बताया कि वर्ल्ड की जनसंख्या कम हो जाएगी, तो सही बताए होंगे, तो आगे की सोचते हैं, ठीक है। ना उम्मीदी तो आप जानते होंगे। तो चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। बिना पलक झपकाए के लिए एक शब्द क्या है बताइए? बिना पलक झपकाए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर में आ सकता है ये। ये क्वेश्चन मैं बोल दिया हूँ, ये क्वेश्चन याद रखिएगा, पेपर में आ सकता है। 21 में आया है, आपके में भी आ सकता है। तो क्या है बिना पलक झपकाए? तो निर्मिमेष क्या होता है? निर्मिमेष। कुछ लोग दूसरा लिखे होंगे, बी पलक लगा दिए होंगे, ठीक है, लेकिन बी पलक नहीं है, ठीक है। तो निर्निमेष, तभी मैं कह रहा हूँ ये पेपर में आ सकता है। अगर बिना पलक झपकाए कोई काम कर रहे हैं, आप पढ़ रहे हैं, आर ओ आर ओ की तैयारी कर रहे हैं बिना पलक झपकाए, तो मान लीजिए निर्निमेष, ठीक है। इसके लिए एक अलग शब्द होता है, जैसे मान लीजिए निर्निमेष ना दिया, इस बार दे दिया आप पलक, ठीक है। अगर आप पलक दे दिया तो वो भी आपका सही होगा। एक टक हम कहते हैं नहीं, एक टक देख रहा है वो हमारी वीडियो को, Santoshi future classes को, चैनल को, ठीक है। तो ये देखिए एक टक हो जाएगा, तो वो होगा एक टक अपलक, याद रखिएगा इतना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति, तो बताइए उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति को क्या कहते हैं? तो उत्तराधिकार प्राप्त संपत्ति को क्या कहते हैं? रिक्त कहते हैं। क्या कहते हैं? रिक्त कहते हैं। याद रखिएगा, अगर रिक्त लिखा है तो उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति। धरोहर किसे कहते हैं? याद रखिएगा धरोहर। धरोहर किसे कहते हैं? जिसे आप किसी के पास रखे हुए वस्तु, दूसरे की वस्तु, ठीक है। जैसे एक दो लोग हैं, ये एक है, ये ये बी है, ये ए है, इनकी वस्तु इनके पास रखी हुई है, कोई चीज़ छोटी सी है ये इनके पास रख दी गई है, ठीक है। तो ये जाके इनके पास आ गई है, तो ये कहता है ये धरोहर है इनके लिए, ठीक है। तो वो क्या कहती हैं, दूसरे की जो वस्तु को धरोहर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? धरोहर।
उत्तराधिकार में प्राप्त रिक्त के लिए कितना बार आया है, देखिए आर ओ आर ओ से लेके यहाँ भी कहाँ आया, यहाँ भी आर ओ आर ओ में आया था, ये 2021 में आया था, यहाँ नहीं दो दोनों लिखे हूँ, लेकिन ये 2021 में भी आ चुका है, दो हज़ार आर ओ आर दो हज़ार दस में, यही इक्कीस में भी आया है। तो ये देखिए उत्तराधिकार में प्राप्त क्यों रिक्त कहते हैं, क्या कहते हैं, रिक्त कहते हैं उत्तराधिकार में। अब बताइए परिसंपत्ति किसे कहते हैं, परिसंपत्ति याद रखिएगा, एक एक शब्द में बता रहा हूँ। परिसंपत्ति किसी व्यक्ति या संस्था की आधिकारिक संपत्ति, ठीक है, अगर किसी व्यक्ति या संस्था की जो आधिकारिक संपत्ति है उसे परिसंपत्ति कहते हैं, ठीक है। आपकी कोई परिसंपत्ति होगी, ठीक है, तो वही रिक्त रिक्त उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति। चलिए नेक्स्ट देख, जो युद्ध में स्थिर रहता है इन अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। तो जो युद्ध में स्थिर रहता है उसके लिए कौन सा है, युधिष्ठिर। क्या होता है, युधिष्ठिर, जो युद्ध में हमेशा स्थिर। अब एक चीज याद ध्यान रखिएगा, युधिष्ठिर लिखा कैसे जाता है, तो ये कैसे लिखा जाता है, यु धी दशा ठी र, तो युधिष्ठिर, युधिष्ठिर ऐसे लिखा जाता है, युधिष्ठिर। फिर लिख देता हूँ यु धी अधसा ठी र, ठीक है। ऐसे पढ़िए कि पेपर तक याद रहे, ठीक है, आपको और सब्जेक्ट पढ़ना है, ठीक है, पेपर तक याद रहे ऐसे पढ़िए। जो युद्ध में स्थिर हो उसे कहते हैं क्या है, देखिए अब देखिए आपको अगर पता होगा युधिष्ठिर कैसे लिखा जाता है, यु धी दशा ठी र, युधिष्ठिर। कभी कभी ये देखिएगा यहाँ भी युधिष्ठिर लिखा रहेगा और यहाँ भी बी वाले में भी युधिष्ठिर रहेगा, लेकिन वहाँ टाल लिखा लग, लगा देगा या खट्टी से हटा देगा, तो पूरा देखिएगा क्या लगा है क्या हटा है, या कभी ऐसे लिख देगा यू धा पे बड़ी मन धी अदसा ठी र, ऐसे वो बझाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन आपको छोटी सी छोटी सी दोनों लगाना, दोनों में ही छोटी सी छोटी सी लगेगा युधिष्ठिर में, जो इस युद्ध में स्थिर है उसे कहते हैं। तो युद्ध में स्थिर के लिए युधिष्ठिर। कम बोलने वाले के लिए बताइए, जो कम बोलता है उसको, उसके लिए क्या कहा जाता है? तो जो कम बोलता है तो उसको बोला जाता है भाई मत बोलो, तब जब बोलते हैं मत बोलो तब भी वो कुछ बोलता रहता है, तो मत से मित, तो जो कम बोलता है उसे मितभाषी, याद रखिएगा, वहाँ कंफ्यूज हो जाएंगे, इसीलिए मैं कुछ ट्रिक दे दिया। जैसे कम बोला तो आप कहते हैं कम बोलो, कम कभी लोग कहते हैं अब कम मत बोलो तो मत ही बोलो, तो कहता भाई कुछ तो बोलने दो, तो वही कम बोलता है, तो ठीक है, तो वो कम बोलता है तो मितभाषी। अब क्या होता है बहुभाषी किसे बताया जाता है, तो बहुत अधिक नहीं, बहुत सी भाषा को बोलने वाले को, तो कई भाषाओं को बोलने वालों को ये मत कह देना कि आप कि बहुत बोलने वाले को, बहुत बोलने वाले नहीं, बहुत कई भाषाओं को बोलने वाले को। तो याद रखिएगा कई भाषाओं को बोलने वाले को, तो ठीक है, कई भाषाओं को बोलने वाले को क्या कहते हैं? बहुभाषी। अब देखिए मृदुभाषी क्या कहते हैं? जो मधुर बोलता है, इसके लिए बताना नहीं है, जो मधुर बोलता है वो मृदुभाषी कहते हैं। अब बताइए आभासी किसे कहते हैं? आभासी, अब देखिए भाषी मतलब जो बोलता है, भाषी मतलब जो बोलता है, आ मतलब जो नहीं बोलता है। तो जो भाषा नहीं बोलता, जो बोलता नहीं है, जो भाषा नहीं बोलता है वो आभासी कहलाता है। याद रखिएगा, ये भी पूछ सकता है, मैं लिख दे रहा हूँ, जो भाषा नहीं बोलता है, ठीक है, तो जो भाषा नहीं बोलता है वो क्या कहलाता है? आभासी कहलाता है। अप्रमेय किस वाक्यांश के लिए एक शब्द है? ठीक है, तो अप्रमेय किस वाक्यांश के लिए एक शब्द है, आप बताइए। तो यहाँ पे आपका होगा दो, दो आंसर होगा, ठीक है, पहला होगा ये भी होगा और आपका ये भी होगा। जो तौला या नापा ना जा सके अप्रमेय होता है, जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके वो भी अप्रमेय होता है। तो यहाँ ये एंड सी होता है। क्या होता है? जो तौला या नापा ना जा सके अप्रमेय, जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके वो अप्रमेय होता है। याद रखिएगा, प्रमेय मतलब, मतलब नापना और आ मतलब नहीं नापना, बस यही से याद कर लीजिए, ठीक है। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। किसी पर विजय प्राप्त करने की इच्छा रखने वाला, किसी पर विजय प्राप्त रखने करने की इच्छा रखने वाले को क्या कहते हैं? अच्छा क्वेश्चन है, बताइएगा। अब देखिए पहले विजित देख लीजिए क्या होता है, इसके बाद आप तो बताइए कौन सा आंसर सही है ना। विजित क्या होता है? जो जीत लिया गया हो। क्या होता है? जो जीत लिया गया हो, तो जो जीत लिया गया है, कहते हैं ना विजित कर लिया गया, ठीक है, तो वो क्या होता है? जीत लिया गया है। जिज्ञासु, तो इसका आंसर है किसी पर विजय प्राप्त करने की इच्छा, तो इच्छा ना, तो इसी में तो इच्छा आ रहा, जिज्ञासा है उसके अंदर, ठीक है। जिगीसु, सॉरी जिगीसु, तो उसको जिगीसु कहते हैं, याद रखिएगा जिगीसु कहते हैं। जो अभी जिज्ञासु बताएंगे उसको क्या कहते हैं। जानने की इच्छा, उस, उसको जिगीषु कहते हैं। यहाँ पे आप बहुत कंफ्यूज हो जाएंगे, याद रखिएगा। यहाँ पे होता है जानने की इच्छा, जानने की इच्छा, तो इसका हो जाएगा जानने की इच्छा, याद रखिएगा। इसको क्या कहते हैं? जानने की इच्छा। विजेता क्या हो जाएगा बताइए? विजेता, विजेता भी आया है ना, तो विजेता कैसा? जिसने विजय प्राप्त कर ली हो, तो जिसने विजय प्राप्त कर ली हो, जिसने विजय प्राप्त कर ली हो। अब देखिए मेन चीज़ ये याद रखिएगा, जानने की इच्छा को जिज्ञासु कहते हैं। जिगीषु याद रखिएगा, जिगीषु किसी पर विजय प्राप्त करने की इच्छा रखने वाला, ठीक है। तो कौन है ऐसा याद रखिए, कौन से कौन जिज्ञासु इस समय कहलाएंगे? तो आपका कौन जिज्ञासु कहलाएंगे? ये मान लीजिए आपका राहुल गांधी, तो वो क्या कर रहे हैं, सोच रहे हैं नरेंद्र मोदी जी पर, राहुल जी कह रहे हैं, सोच रहे हैं कि हम उन पर विजय प्राप्त कर लें, विजय प्राप्त कर लेंगे, या कांग्रेस सोच रही है कि हम बीजेपी पर विजय प्राप्त कर लेंगे, उनकी इच्छा है ना। तो किसी पर विजय प्राप्त करने की इच्छा रखने वाले जिगीषु कहलाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, जो स्त्री सूर्य भी ना देख सके वाक्यांश के लिए एक शर्त है, तो जो स्त्री सूर्य भी ना देख सके उसके लिए असूर्य पश्य, ये तो कई बार बता दिया, ठीक है। तो जो स्त्री सूर्य भी ना देखे, अब ये बताया था ना, जो स्त्री शास्त्र का ज्ञाता हो, जो स्त्री शास्त्र की ज्ञाता हो, की ज्ञाता हो, उसको क्या कहते हैं? वो शास्त्राज्ञा। दुर्निवार किसे कहते हैं? जो जल्दी रोका या हटाया ना जा सके, उसके लिए क्या कहलाता है? दुर्निवार। तो याद में लिख देता हूँ, जो जल्दी रोका या ना हटाया जा, रोका या हटाया ना जा सके, ठीक है। तो क्या रोका या हटाया ना जा सकता है, तो बताइए, तो क्या रोका या हटा हटाया ना जा सकता है? मौसम। आप मौसम को रोक सकते हैं? नहीं रोक सकते हैं। हटा सकते हैं? नहीं हटा सकते हैं, तो वो दुर्निवार कहते हैं। या मौत, मौत को आप हटा सकते हैं? नहीं, तो मौत क्या है? दुर्निवार है। मौत क्या है? दुर्निवार है, जिसको रोका या, या, या थोड़ी यह कहिएगा कि नहीं अभी हमारा मरने का मन नहीं है कि हम एक साल बाद, ऐसा थोड़ी है। मौत जब आ जाती है तभी, तो दुर्निवार वही होता है जिसको रोका, जो जल्दी रोका या हटा, सॉरी, जो जल्दी रोका या हटाया ना जा सके वही होता है, ठीक है। तो दुर्निवार जो जल्दी रोका या हटाया ना जा सके, जो लिखे हैं यही है, सही है, ठीक है।
अब देखिए स्त्रैण के लिए क्या कहते हैं, स्त्रैण स्त्री के बस में रहने वाला, तो जो होते हैं लोग मतलब वैसे भाषा में बोलते हैं गुलाम, मतलब जोरू का गुलाम, मतलब ये अलग लैंग्वेज में बोलते हैं, तो ये होता है जोरू का गुलाम। तो स्त्री के बस में रहने वाले को स्त्रैण कहते हैं, स्त्रैण। तो अगर उनको बोल देंगे कि स्त्रैण तो वो नहीं, अगर जोरू का गुलाम बोलेंगे तो समझ जाएंगे जोरू का गुलाम, ठीक है। अगर स्त्रैण किसी को बोल देंगे, आप अपने दोस्तों को स्त्रैण अगर बोलेंगे तो वो नहीं समझ पाएंगे, ठीक है। तो आज के बाद कभी भी गलत शब्द अगर कुछ निकालना हुआ तो स्त्रैण कर दीजिए, तो वो नहीं समझ पाएगा, तो वो जाके बुक ढूंढेगा किसकी, हिंदी की, ठीक है। आर ओ आर ओ पेपर में ढूंढेगा क्या पूछा गया था स्त्रैण। शास्त्राज्ञात हो ही गया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। I hope आपको याद हो रहा होगा, मेरा सिर्फ मकसद एक ही है याद करवाना, ठीक है। अभी देखिए उन्नीस क्वेश्चन है, अट्ठाईस मिनट हो गया है, ठीक है। तो आपको याद हो गया होगा जितना मैं पढ़ाया हूँ। जो तौला जा सके के लिए एक शब्द क्या होगा, जो तौला जा सके, एक अभी पढ़े थे कि जो तौला ना जा सके, ठीक है। अभी लिखे हैं जो तौला जा सके, तो जो तौला जा सके वो परिमेय होता है, ठीक है। जो तौला या ना नापा जा सके आप परिमेय हम पढ़े थे, ठीक है। तो बताइए अनुमेय किसे कहते हैं? अनुमेय जो अनुमान करने योग्य हो उसे अनुमेय कहते हैं। अब जैसे अनुमान लगा ले रहे हैं ना कि आज बारिश होने वाली है, ऐसा अनुमान लगाया जाता है ना, हो सकता है आज बारिश, हो सकता है आज ठंडी ज़्यादा पड़े, ठीक है, तो अनुमान है, तो वो अनुमान अनुमान। अब देखिए विनिमय क्या होता है? विनिमय जब हमारा हड़प्पा सभ्यता या ऋग्वैदिक काल चलता था तो विनिमय प्रणाली यूज होता था। तो किसी के पास धान नहीं है तो वो किसी से गेहूं ले लेता था, तो किसी के पास गेहूं नहीं तो उससे धान ले लेता था। तो आज भी हम जैसे पहले गांव में आता था एक लच्छी बेचने, याद रखिए कुछ चीज़ें याद रखना चाहिए, लच्छी बेचने तो क्या होता था, लोग ये लोहा वोहा दे के बच्चे जो होते हैं वो दे देते थे लोहा, उनको लच्छी पकड़ा देता था, तो बच्चों को नहीं पता था ये लोहा बहुत कीमती है, ठीक है, तो वो विनिमय प्रणाली हो गया, हो गया था, ठीक है। और क्या बचा, अपरिमेय बचा, ठीक है। तो आप परिमेय बताइए क्या होता है, अपरिमेय, ठीक है। तो अपरिमेय वही होता है, क्या होता है, जो मापा या तौला ना जा सके तो वो अपरिमेय होता है, जो तौला जा सके परिमेय होता है, तो आपका यही होता है। जो ईश्वर में विश्वास रखता हो के लिए क्या शब्द है, ठीक है। आप जब तक अपने खुद के लाइफ से रिलेट करके क्वेश्चन नहीं पढ़ेंगे डेली जीवन के, तब तक वो याद नहीं होने वाला। ऐसे टेक्निक बनाइए कि आपको हर बहुत बार याद रहे कोई चीज़, ठीक है, कि आपका दिमाग थोड़ा बहुत ज़्यादा यूज करे उस चीज़ को, मतलब एक क्लू से दूसरे क्लू पकड़ने में, तो आपके दिमाग का इन मतलब दिमाग भी आपका इंक्रीज बढ़ेगा, ठीक है।
तो ईश्वर में जो विश्वास रखता हो क्या कहता है, तो वो आस्तिक होता है। और जो ना करता होता कहता भाई नहीं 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 नास्तिक, ये तो आपको पता होगा। तो जो ईश्वर में विश्वास करता हो आस्तिक, जो न करता हो नास्तिक। और जो किसी के प्रति आशा, अभी देखिए पेपर में अगर पूछ ले जो ईश्वर के, जो किसी के प्रकार किसी में आस्था रखता है तो उसको आस्तिक मत रखिएगा, ठीक है, उसको आस्थावान रखिएगा, ठीक है। ये नहीं कि जो किसी ईश्वर ही नहीं तो किसी में भी आस्था रख सकता है, तो आस्थावान, एक एक चीज़ में क्लू बता रहा हूँ, नहीं तो आप वहाँ भूल जाएंगे। वो आस्थावान होता है, ठीक है। जो विश्वास के लायक हो वो विश क्या होता है, वो विश्वासी होता है, ठीक है। तो I hope आपको याद हो गया होगा, ठीक है। तो इसका आपका आस्तिक, जो ईश्वर में विश्वास रखे, जो नहीं रखता नास्तिक, सब कुछ जानने वाला, ठीक है। तो यही यहाँ यहीं पे वहाँ कंफ्यूज होता है, वहाँ यही से क्वेश्चन आ जाता है। इसके बाद अब चेहरा उसका देखते हैं, जो टीचर वहाँ गाड़ी लगा है उसका बार बार चेहरा देखते हैं, फिर बार बार अपना किताब देखते हैं, फिर उसका चेहरा, फिर अपना किताब, फिर ना, तो ऐसा समय बीत जाता है। तो सब कुछ जानने वाले के लिए क्या कहते हैं, तो सब कुछ मतलब सब लिखा गया है ना, कुछ चीज़ें पकड़ लीजिए, सब लिखा गया है। सा कहीं स्टार्ट हो रहा है किसी से, आ, सा कहाँ, यहाँ सा साज्ञानी लिखा है नहीं, यहाँ सर्वज्ञ लिखा गया है। बस ऐसे याद पकड़ लिया करिए, फिर टीचर का मुंह नहीं देखेंगे, फिर अपना कौन सी, तो सी गोला कर देंगे तुरंत ऐसे से, ठीक है। अब चलिए यहाँ, जो किसी विषय का ज्ञाता हो क्या कहते हैं, जो किसी विषय का ज्ञाता हो। अब जैसे हम वहाँ शास्त्राज्ञा पढ़े थे ना, तो वो जो स्त्री थी वो शास्त्र में, कोई शास्त्र है ना, बहुत शास्त्र हैं हमारे, तो वो शास्त्र में ज्ञाता था। लेकिन जो किसी विषय का ज्ञाता हो उसको क्या कहते हैं, तो उसे विशेषज्ञ कहते हैं, बस उसमें कोई दिक्कत ही नहीं, क्या विशेषज्ञ कहते हैं। अभिज्ञ बहुत बार पूछा जाता है, ये अभिज्ञ लिख लीजिए। अभिज्ञ क्या होता है, अभिज्ञ मतलब जानने वाला या जानकार, जो जानकार होता है उसको क्या कहते हैं, अभिज्ञ कहते हैं, ठीक है। आपके निगाह में जो जानकार बहुत होगा, इससे जानकार कौन होता है, हमारे बाबा दादी, ये नाना नानी, ये सब जानकार होते हैं, ठीक है। वो जो कुछ कह देते हैं वही हो जाता है, ठीक है, लकीर होती है, वो सब बिना टेक्निक के, मतलब टेक्निकल इंस्ट्रूमेंट यूज किए भी कुछ चीज़ें बता देते हैं, तो वो जानकार होते हैं, अभिज्ञ होते हैं, याद रखिए, ठीक है। विशिष्ट, विशिष्ट क्या होता है, किसी शादी समारोह में एक मतलब जो सबसे मतलब जिसकी, जिस पर सबकी निगाहें हो, ठीक है, तो वो क्या कहलाता है, विशिष्ट। एक अतिथि होता है जो विशिष्ट होता है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अपने सहारे पर रहने वाले के लिए एक शब्द, जो खुद अपने सहारे पे, तो उसके लिए क्या कहते हैं? स्वावलंबी कहते हैं। क्या याद रखिए, स्वावलंबी, जो अपने सहारे पर रहे उसको स्वावलंबी कहते हैं। अब पूछेंगे सर आत्मनिर्भर में क्या अंतर है, स्वावलंबी में कहता है, तो जो अपने सहारे पर रहे उसे स्वावलंबी कहते हैं, जो अपने ऊपर निर्भर रहता हो, ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं? आत्मनिर्भर। देखा, आत्मनिर्भर, ठीक है, तो आत्मनिर्भर जो अपने ऊपर रहता हो और जो अपने सहारे रहता हो तो वो अलग है, याद रखिएगा। अब यहाँ देखिए, कुछ खास शर्तों पर किसी कार्य को करने के लिए समझौता, तो क्या कहलाता है? तो अभी देखिए, जैसे बेरोजगारी बढ़ गई है तो बहुत लोग संविदा पे काम कर रहे हैं, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट पे काम कर रहे हैं, वही जो खास शर्त पे, तो वो कॉन्ट्रैक्ट होता है, तो संविदा होता है, उसी को संविदा कहते हैं। याद रखिएगा, उसको संविदा कहते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, जिसकी पहले से कोई आशा ना की गई हो, बताइए, जिसकी पहले से कोई आशा ना की गई हो, तो अभी हम बताएं अप्रत्याशित, ये बताएं तो ये ऐसे लिखा जाएगा, डबल मत लगाइएगा, प्रत्याशित, ठीक है, तो वो उसको अप्रत्याशित कहते हैं। चलिए, जिसकी पूर्व से कोई आशा ना की गई हो, तो इसके लिए क्या हो गई? अप्रत्याशित होता है। क्या होता है? अप्रत्याशित होता है, जिसकी पूर्व से कोई आशा ना की गई हो। ये गलत, सॉरी, देखिए हम ही से गलत हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे हम ही गलत कर दें, ये ऐसे अप्रत्याशित ऐसे लिखा जाता है, यहाँ तो सही है ना, नहीं तो हाँ यहाँ पे सही है, तो इसको क्या कहते हैं? अप्रत्याशित। और जिसकी पहले से आशा हो उसको प्रत्याशित कहते हैं, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आएगा। नेक्स्ट देखते हैं, राज्य द्वारा निकाला गया आधिकारिक आदेश वाक्य के लिए एक शब्द है। जो राज्य द्वारा निकाला गया जो आधिकारिक आदेश होता है उसके लिए एक शब्द क्या है? अध्यादेश, ठीक है, अध्यादेश निकाला जाता है, ठीक है, राज्य द्वारा जो निकाला जाए, जैसे राष्ट्रपति अध्यादेश लाते हैं, ठीक है, या संसद में अध्यादेश लाता है, लाया जाता है, तो राज्य के ही द्वारा लाया जाता है ना, तो राज्य मतलब सरकार के द्वारा, ठीक है, तो देश के द्वारा, अपना देश के द्वारा लाया गया है, ठीक है, तो उसको अध्यादेश कहते हैं। अधिनियम क्या कहते हैं? शासन द्वारा जारी किया गया कानून, मतलब शासन जो व्यवस्था होता है उसके द्वारा, ये राज्य के द्वारा, वो शासन व्यवस्था के द्वारा अधिनियम बनाया गया, ठीक है, तो शासन द्वारा लाया गया, याद रखिएगा, शासन द्वारा लाया गया अधिनियम। अधिसूचना क्या होता है? वो ये आधिकारिक सूचना होती है, जैसे अब आर ओ रो आप बन जाएंगे ना, तो अधिसूचना प्रेषित करनी होती है। अधिसूचना जो राजपत्र में प्रकाशित हुई है उसी को अधिसूचना कहते हैं। कहाँ प्रकाशित होती है ये? राजपत्र में, ठीक है। तो सॉरी मैं इसको लग, राज्य द्वारा, ये तो ये हो, तो राज्य द्वारा ये क्या होता है, ये राजपत्र में जो सूचना प्रकाशित होती है उसको अधिसूचना कहते हैं। अब अधिनियम क्या कहते हैं, शासन द्वारा जारी किया गया का, कानून। जैसे कोई जब अधिनियम, राष्ट्रपति जब हस्ताक्षर कर देते हैं तो वो अधिनियम बन जाता है, ठीक है, तो वो अधिनियम कहलाता है, ठीक है। तो वही अभी हम क्या बता रहे थे, शासन द्वारा जारी किया गया कानून, ये तो बता ही चुके हैं ना, ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो अध्यादेश समझ गए, राज्य द्वारा निकाला गया आधिकारिक आदेश, ये शासन द्वारा अधिसूचना जो राजपत्र में प्रकाशित होनी है, ठीक है। वह स्त्री जिसका पति परदेश गया हो उसके लिए क्या कहते हैं, तो यहाँ पे ये मत लगाइए, ये नहीं है, वो तो मैं लिखा ही नहीं हूँ जो है, ठीक है। तो उसको क्या कहते हैं, प्रोषित पतिका, ठीक है। तो प्रोषित पतिका होता है, याद रखिएगा, प्रोषित पतिका। उसको अभी ये एक तो याद हो गया जिसका पति चला गया हो, ठीक है, और जिसका पति वह स्त्री जिसका पति अभी परदेश से लौटा ही हुआ हो उसको क्या कहते हैं, इसको तो पोषित कहते हैं। पोषित मतलब चला गया, तो आगत होता है, तो आगत पतिका, ठीक है, याद रखिएगा, आ, आ, आगत पतिका उसको बोला जाता है जो लौटा हुआ हो, ठीक है, याद रखिएगा। तो देखिए ये तो एकदम दुखी हो गई है, ये क्या स्त्री क्या हुई है, ये तो एकदम खुश है। अब ये क्या है, ये समोवेश स्थिति में जिसका पर ये जिसका जो पति है वो विदेश जाने को है और वो वियोग में अभी दुखी है, ठीक है, वो वियोग की कल्पना कर रही है कि हमें ये ये कष्ट ढूंढ देखना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको प्रत्यक्ष पतिका याद रखिएगा, पूरा याद देख लीजिए, ऐसे ही बनेगा, नहीं तो आप वर्तनी ही गलत कर दें। प्रत्यक्ष पतिका, कठिन क्वेश्चन अगर बना देंगे तो यही आएगा। अभी विदेश नहीं गया है लेकिन इनका डेट डिसाइड हो गया है कि हमको विदेश जाना है। अब इनका तो आ गया है, इनकी तो कोई टेंशन नहीं है। और इनका प्रोषित पति का ये तो चला गया है, ये तो अब भूल उल गई होंगी रोना धोना, ठीक है। तो सॉरी अगर किसी को बुरा लगे, ये हमारा याद कराने का ट्रिक है, नहीं तो ताकि आपको याद रहे, ठीक है। और ये प्रोत्स पति का मतलब जो विदेश जाने वाले हैं अभी वो कल्प स्त्री जो है अभी कल्पना में दुखी हैं, ठीक है, उनकी कल्पना में। पैर से सिर तक वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या है बताइए? पैर से सिर तक, तो पैर से अपाद मस्तक, तो अपाद मस्तक, तो पैर से सिर तक क्या होता है? अपाद मस्तक।
ठीक है, ये देखिए कितनी बार पूछा गया है। ठीक है, मेंस में दो ही बार पूछा गया यही, तो याद रखिएगा। पाद मस्तक मत लिखिएगा, पाद मतलब पैर होता है, मस्तक मतलब मैं सर, तो आपाद मस्तक। ये देखिए तीसरा क्वेश्चन, अनुचित बात के लिए किया गया आग्रह। तो अनुचित बात के लिए जो आग्रह किया गया है क्या कहलाता है? तो वो दूरा क्या कहलाएगा? दुराग्रही कहलाएगा। जो अनुचित बात के लिए किया गया है वो दुराग्रही कहलाएगा। याद रखिए सी हो जाएगा। अब दुराग्रह सब पढ़े हैं, क्या होता है? अनुचित बात के लिए अड़ना। जैसे दुराग्रह क्या कहलाते हैं? बच्चे जो होते हैं छोटे, जैसे कहीं जाते हैं तो उनको कुछ चीज़ें ऐसी चाहिए होती है जो उचित नहीं होती है। ठीक है, जैसे अभी कोई मान लीजिए छोटा बच्चा हो तो कहीं ट्रैक्टर देख लिया, बड़ा वाला ट्रैक्टर देख लिया, छोटा वाला नहीं बड़ा वाला, तो कहेगा पापा हमको वो ट्रैक्टर चाहिए। ठीक है, तो वो क्या क्या है? तो वो अनुचित बात के लिए, मतलब वो अनुचित बात है, तो उतना बड़ा ट्रैक्टर थोड़ी उसको खरीद के देंगे छोटे बच्चे को, तो वो अनुचित बात के लिए उड़ना, अड़ना है, अड़ना है। ठीक है, तो जो अड़ जाता है तो वो दुराग्रह होता है। और दुराग्रही क्या होता है? अनुचित बात के लिए आग्रह करने वाला। ठीक है, तो अनुचित बात के लिए जो आग्रह करे वही दुराग्रही होता है। तो आ, ये समझिएगा, ये मैं लिख देता हूँ, ये लिख, लिखा जाता है अनुचित बात के लिए लड़ना। ठीक है, तो ये दुराग्रह है। ठीक है, किसी अनुचित बात के लिए लड़ गए। और दुरही दुराग्रह क्या है? अनुचित बात के लिए आग्रह करने वाला। तो जब बड़ा बच्चा होता है, ये तो छोटा बच्चा है ना, अब ये बड़ा ग्रही में बड़ा बच्चा आ जाएगा, तो कोई अनुचित बात कर रहा है, जैसे उसको क्या चाहिए, किसी बड़े बच्चे को कहा पापा हमको आईफोन चाहिए, तो ये अनुचित बात के लिए आग्रह कर रहा है, वो तो लड़ सकता नहीं, बड़ा हो गया है, तो आग्रह कर सकता है ना, तो आग्रह कर रहा है, तो उसको दुराग्रही कहते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द क्या है? देखिए जंगल की आग को क्या कहते हैं? प्लीज़ अगर जिनको एकदम स्लो लग रहा होगा वो क्या करेंगे, स्पीड को बढ़ा लेंगे। ठीक है, स्पीड अगर आप बढ़ा लेंगे तो सही रहेगा, क्योंकि मेरा, मैं आपसे पहले ही बोल चुका हूँ कि ये क्या है, मैं यहाँ पे याद करवाने की कोशिश कर रहा हूँ, मतलब क्वेश्चन नहीं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि क्वेश्चन ये, ये पहला है, ये दूसरा है। ठीक है, तो ऐसा मत समझिएगा। ठीक है, तो प्लीज़ अगर आपको पसंद आ रहा होगा तो सब्सक्राइब का बटन है, लाइक का बटन है, ये कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। जंगल की आग दावा नल होता है, जंगल की आग को दावा नल कहते हैं। समुद्र की आग को बड़ावा नल कहते हैं। अभी ये बहुत कम बार पूछा गया है, समुद्र की आग ये पूछ सकता है। ठीक है, याद रखिएगा, पूछ सकता है।
दावानल तो बहुत बार पूछा गया है। समुद्र की आग पूछ सकता है कि इसको क्या बड़वानल, कैसे याद करेंगे? समुद्र बड़ा ही होता है, ठीक है, तो समुद्र बड़ा होता है इसीलिए बड़ावानल कहते हैं। जंगल की आग, जंगल से ही दवा, जितनी जड़ी बूटियाँ होती हैं उन्हीं से दवा बनाई जाती है, इसलिए दावानल होता है। पेट की अग्नि जठराग्नि होती है, पेट की अग्नि जठराग्नि होती है। आदि से अंत तक क्या कहलाता है? आदि से अंत के लिए एक शब्द क्या होता है? इसके लिए होता है आपका अधोपांत, अनंत नहीं होता है, आधोपांत। कैसे याद करें? आदि माने आद्य, आधो लिखा आधो, अंत माने पांत, तो आधोपांत, ठीक है। तो आदि से अंत के लिए क्या होता है? आधोपांत, ठीक है। देखिए 2021 में अगर तीनों याद है तो इसको आप लगा देते हैं, ठीक है, इसलिए तीनों याद रखिएगा। पेट की अग्नि जठराग्नि, समुद्री बड़ा होता है, इसे बड़वानल, और जंगल की आग दावानल, ये तो पता ही होगा सबको। अपनी विवाहिता स्त्री से उत्पन्न पुत्र, मतलब अपनी विवाहिता स्त्री से उत्पन्न पुत्र के लिए क्या होगा? अच्छा क्वेश्चन है। तो वो क्या कहलाता है? जो अपनी विवाहिता के लिए से, तो वो औरस कहलाता है। तो हम सब क्या है? औरस, एक औरस होते हैं, ठीक है। तो जो अपनी विवाहिता स्त्री से उत्पन्न हो उसे औरस कहलाते हैं। जरायुज किसे कहते हैं? याद रखिएगा, जरा, जरायुज वह शिशु जो जीव जो खेड़ी में, मतलब जो बच्चा होता है खेड़ी में लिपटा हुआ पैदा हुआ हो, जैसे खेड़ी होता है, क्या खेड़ी, अब उसको तो एक्सप्लेन नहीं कर सकता, लेकिन जो पैदा होते हैं मतलब कई तरह की वैसे मटेरियल होते हैं, ठीक है, तो उसको जरायुज कहते हैं, ठीक है, उसको जरायुज कहते हैं। जारज किसको कहते हैं? याद रखिएगा, जो विवाह, अब देखिए ये तो औरस हो गया जो अपनी विवाहिता से, इसको जो खेड़ी में लपटा हुआ शिशु पैदा हुआ हो तो जरायुज का जारज किसे कहते हैं? तो विवाह, जो विवाह से अलग जो संबंध से संतान जो उत्पन्न होता है उसको जारज कहते हैं, ठीक है, तो उसको जारज कहते हैं। उसके लिए एक शब्द है लेकिन वो मैं बोलना नहीं चाहता, उस उसको जारज कहते हैं। जो क्या कहते हैं, विवाह से अद, अदर संबंध के लिए उत्पन्न होता है उसे दा जारद कहते हैं। दत्तक तो आप जानते ही हैं, दत्तक पुत्र हिस्ट्री में पढ़े होंगे ना, नाना साहब ये, ठीक है, तात्या टोपे ये सब, तो ये दत्तक पुत्र थे। दत्तक पुत्र क्या है? जो गोद ली गई संतान, तो गोद ली गई, गोद ली गई संतान, ठीक है, तो गोद ली गई संतान दत्तक।
समझ में आ गया? औरस को याद हो गया, अपनी विवाहिता स्त्री से उत्पन्न। जो अब अपनी विवाहिता स्त्री से नहीं अलग से उत्पन्न, उसको जारज कहते हैं। जो खेड़ी के साथ लिपटा हुआ हो, पैदा हुआ, उसको जरायुज गोद ली गई दत्तक। 21 में आया है, इसलिए इसमें ना एक्सप्लेन किया। जो ज्ञात इतिहास से पहले का हो उसके लिए क्या कहते हैं? तो जो ज्ञात, जो इतिहास अभी ज्ञात हुआ है उसके पहले का है, तो उसको, उसके लिए क्या कहते हैं? प्रग ऐतिहासिक, ठीक है, प्रग ऐतिहासिक, ठीक है। जो इतिहास आज मान लीजिए यहाँ से इतिहास बनना स्टार्ट हुआ, तो यहाँ वाला जो कहलाएगा और यहाँ वाला, ये अज्ञात है इतिहास, ये अब ये मान लीजिए इतिहास ये अज्ञात है, तो मतलब जो ज्ञात इतिहास से पहले हो उसको प्राग ऐतिहासिक, जो बाद में हो उसको ऐतिहासिक, तो जो, जो इतिहास से संबंधित हो उसको ऐतिहासिक कहते हैं, ठीक है यार। तो इतिहास के जो इतिहास जब से जाना गया है लेकिन उससे भी पहले का है, तो वो प्राग ऐतिहासिक 2021 में आया है, देखिए, ठीक है। जो अचानक आंखों से ओझल हो गया हो क्या कहते हैं? जो अचानक आंखों से, तो आप बता सकते हैं, आर ओ आर ओ में आया है, तो उसको क्या कहते हैं? याद रहे, तो वर्तनी देख लीजिए, अंतर ध्यान, तो अंतर ऐसे लिखते हैं ना, अंतर, रा यहाँ लिखे थे, ध्यान, अंतर ध्यान, तो यहाँ न लिख के आपको पता ही होगा, तो यहाँ लगा दीजिए। जब रा यहाँ है तो यहाँ नहीं जाएगा, यहाँ जाएगा, तो ऐसे कर दीजिए। एक बार फिर लिया अंत ध्यान, ठीक है, तो अंतर ध्यान। जो बाएं हाथ से सधा हुआ है क्या कह ले कहते हैं? जो बाएं हाथ से सधा हुआ हो तो उसको सव्यसाची कहते हैं। याद रखिए, जो बाएं हाथ पे सजा हुआ हो उसे सव्यसाची। अब आप सोचेंगे वामपंथी भी कुछ बाएं हाथ से रिलेटेड है, हाँ, तो जो बाएं रास्ते पर चलते हैं, जैसे एक रा, राइट विंग पॉलिटिशियन होते हैं, लेफ्ट विंग होते हैं, तो बोला जाता है कांग्रेस लेफ्ट विंग पार्टी है, तो अब राइट विंग पार्टी बीजेपी है, तो ये बाएं रास्ते पे चलते हैं, जो बाएं रास्ते पे चलते हैं, बाएं रास्ते पे चले वो कहते हैं वामपंथी, और जो दाहिने पे दक्षिणपंथी। अब वज्रपाणि क्या होता है? जिसके हाथ में वज्र हो उसको वज्रपाणि कहते हैं। बीड़ा, जिसके पाड़ी में बीड़ा हो उसको बीड़ा कहते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको समझ होगा सव्यसाची। चलिए नेक्स्ट, तैरने या पार होने का इच्छुक के लिए एक शब्द।
तो कैसे वर्तनी लिखा जाएगा? तीर एक ऐसे करके ऐसे लिख देगा, गलत, ठीक है, गलत है। ये तीर तापे बड़ी मंत्र साप तीर तिरसु, ठीक है, तो उसको तीर तिरसु बोला जाता है। अब ऐसे लिखेंगे, देखिए तीर तीर सु, तो यहाँ राना लिख के यहाँ लगाया जाता है, ठीक है, तो तीर तिरसु होता है उसको, ठीक है, तीर तिरसु बोला जाता है, सॉरी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, जिसका कितना क्वेश्चन होगा, सैंतीस क्वेश्चन, ज़्यादा नहीं होगा, हम कर देंगे। जिसका निवारण अत्यंत कष्ट से किया जा सके, ठीक है, तो जिसका निवारण अत्यंत कष्ट से किया जा सके, नहीं ये सही नहीं, ठीक है, चलिए देखते हैं। जिसका निवारण अत्यंत कष्ट से किया जा सके क्या कहलाता है बताइए? जिसका निवारण अत्यंत कष्ट से, तो इसको क्या कहते हैं? दुर्निवारण, जिसका निवारण अत्यंत कष्ट से किया जा। अब यहाँ देखिए, कान के नीचे लटकता हुआ भा कोमल भाग के लिए एक शब्द बताइए। तो कान के नीचे जो लटकता है उसे क्या कहते हैं? कर्णपाली, ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं? कर्णपाली, ठीक है। और कर्ण फूल किसे कहते हैं? कान में पहनने वाला एक आभूषण कर्णपाली, और कान के जो नीचे लटकता है तो वो कर्णपाली कहलाता है। अगर नीचे कहे तो पाली आ जाएगा, और कान में अगर पहनने वाला तो वो क्या कहता है? वो क्या कहते हैं? कर्ण पाली कहलाता है। वो कर्ण फूल, कान में पहनने वाला कर्ण फूल, कान के नीचे लटकता हुआ कोम, कोमल भाग जो होता है ना, कोमल भाग का रहा ना, तो वो कर्ण पाली, ठीक है। कर्ण माने कान होता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। जो पान करने योग्य नहीं है के लिए शब्द एक बताइए। जो पान करने योग्य नहीं है उसको क्या कहते हैं? अपेय कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा, अपेय कहलाता है। क्या? अपेय। अपथ्य किसे कहते हैं बताइए? अपथ्य जो बुरा है या अहितकर है उसे अपथ्य कहते हैं। जो बुरा है या अहितकर है उसे अपथ्य कहलाते कहलाते हैं, कहलाया जाता है, ठीक है, वो अपच। भक्षण अभक्ष्य किसे कहते हैं? अभक्ष्य, जो भक्षण करने योग्य हो उसको अभक्ष्य कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। अनेक शब्दों के लिए अब जंगल की आग दावानल, कि वही क्वेश्चन फिर आगे की सोचने वाला, तो यहाँ लिखा गया अग्रगामी, याद रखिए दिख नहीं रहा होगा, अग्रगामी, अग्रगामी लिखा गया ना, तो अग्रगामी नहीं होगा, आगे चलने वो तो दूसरा होता है, ठीक है। तो अग्रगामी किसको कहते हैं? आगे चलने वाला। तो यहाँ अगर आगे चलने वाला होता, आगे चलने वाला, चढ़ने चलने वाला, ठीक है, तब ये सही होगा। आगे की सोचने वालों को क्या कहते हैं? अग्र सोची, क्योंकि ये सोच रहा आगे की, तभी एलॉन मस्क के बारे में बोले थे ना, अग्र सोची।
ठीक है, समुद्र की आग बड़वानल, पेट की आग जठराग्नि, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। जो बहुत बोलता है उसके लिए क्या कहते हैं? जो बहुत बोलता है उसके लिए वाचाल। ठीक है, तो जो बहुत बोलता है वाचाल कहलाता है। देखिए बहुत अधिक बोलने वाला कितनी बार आया है, ठीक है, तो इसको वाचाल कहते हैं। जो बहुत ज़्यादा बोलता है क्या कहते हैं? वाचाल। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। जो भेदा या तोड़ा ना जा सके, जो भेदा और कहते हैं अभेद्य किला है। ठीक है, महाराणा प्रताप का किला क्या था? अभेद्य था, जिसको भेद और तोड़ा नहीं जा सकता था। दुर्भेद्य क्या होता है? जो भेदा जा सके, ये तो अभेद भेदा ही नहीं जा सकता। दुर्भेद मतलब जो भेदा जा सके लेकिन बहुत कठिनाई से, उसे दुर्भेद्य कहते हैं। ठीक है, और जो अनुभव करने योग्य हो उसे क्या कहते हैं? संवेद्य कहते हैं। ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं। जो एक जगह से दूसरी जगह ना ले जाया जा सके उसको क्या कहते हैं? जो एक जगह से दूसरी जगह ना ले जाया जा सके उसे अस्थावर, तो एक जगह पे स्थिर है, ठीक है, उसको अस्थावर कहा जाता है। ठीक है, अब ये देखिए सदावर्त बहुत अच्छा शब्द है, इसको याद रखिएगा। क्या है? जहाँ खाना सदियों मुफ्त में मिलता हो, ठीक है, तो जहाँ खाना सदियों मुफ्त, जहाँ खाना सदियों मुफ्त में, ठीक है, मुफ्त में मिलता हो, ठीक है, मिलता हो। एक बार मैं फिर आप सबसे कर रहा हूँ, अगर स्पीड स्लो लगे कि एक घंटे में इतना कमी क्वेश्चन हो रहा है तो प्लीज़ मैं एक एक चीज़ एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ठीक है, आपको याद भी करवा रहा हूँ, तो थोड़ा सा समय लगेगा ही, ठीक है। तो उसको सदावर्त कहते हैं। जहाँ मुफ्त में खाना, लंगर वंगर नहीं चलता, जैसे वैष्णो देवी जाते हैं तो लंगर चलता रहता है, तो वहाँ खाना क्या मिलता है? मुफ्त में, उसको सदावर्त कहते हैं। ठीक है, तो अस्थावर क्या होता है? जो एक जगह से दूसरी जगह ना ले जाया जा सके, ठीक है, तो वो क्या होता है? वो अस्थावर होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। जिसका शत्रु जन्म ना, जन्म ही ना हो, तो जिसका शत्रु जन्मा ही ना हो, सॉरी, जिसका शत्रु जन्मा ही ना हो, याद रखिए, तो ये तो पता ही होगा क्या हो, आजात शत्रु। ठीक है, जिसका शत्रु जन्मा ना हो आजात शत्रु। जिसका कोई शत्रु पैदा ना हुआ हो, ये भी देखिए वही है, क्या होता है ये? आजात शत्रु। ठीक है, याद रखिएगा, जिसका कोई शत्रु ना पैदा हुआ हो आजात शत्रु होता है। ठीक है, एक शब्द यहाँ था ये ये वाला याद रखिएगा, ये वाला एक शब्द है, ठीक है, ये वाला शब्द मैं बता दे रहा हूँ। आक्रांत किसे कहते हैं? जिस पर आक्रमण हो उसके लिए इस शब्द प्रयोग होता है। क्या लिया है? जिस, याद रखिएगा बहुत बार पूछा गया है, जिस पर आक्रमण हो उसके लिए ये शब्द पूछा गया है, आक्रांत, याद रखिएगा, ठीक है। जो जन्मा नहीं हुआ हो वो अजन्मा होता है, ठीक है। जिसे जीता ना जा सके, बताइए, जिसे जीता ना जा सके, तो अभी वहाँ भी ऑप्शन में था, तो ये देखिए अजेय होता है। तो जिसे जीता ना जा सके उसके लिए क्या शब्द है? अजेय, ठीक है। और ये अज्ञेय क्या होता है बताइए? जिसे जाना ना जा सके, तो बहुत लोग होते हैं ना, जिसको क्या कहते हैं, बाल गंगाधर तिलक, वो सॉरी बाल गंगाधर तिलक नहीं, ये गंगाधर जो शक्तिमान वाला है ना, वो जो गंगाधर है ना वो है, उसको कोई जान नहीं पाया ये शक्तिमान ही गंगाधर या गंगाधर शक्तिमान है, तो वो अज्ञेय था। क्या था? अज्ञेय, जिसे जाना ना जा सके उसे अज्ञेय कहा। दुर्जेय बहुत अच्छा शब्द है, दुर्जेय बताइए क्या शब्द है, दुर्जेय माने क्या है? जिसे कठिनता से जीता जा सके, ठीक है। तो दुर्जेय क्या शब्द है? जिसे कठिनता से जीता जा सके, या मैं लिख देता हूँ, जिसे कठिनता से जीता जा सके, जीता जा सके। आप परेशान मत होइएगा, चार पांच सेट आएगा इसमें, इसमें सब कुछ आपको रट जाएगा, ठीक है। सिर्फ आप चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा ताकि हमको मोटिवेशन मिलता रहे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये वाला सही होगा, ठीक है, ये वाला मत लगाइएगा आपका, जिसे जीता ना जा सके अजेय होता, ठीक है। ये तो हम बता दें, जिसे कठिनता से जीता जा सके उसे दुर्जेय होता है, तो इसी का है, लेकिन इसमें थोड़ा फ्लेक्सिबिलिटी है, दुर्जेय में जीत सकते हैं, लेकिन अजेय तो जीत ही नहीं सकते। अपराजेय जो पराजित ना हुआ हो कभी, ठीक है, जिसे पराजित ना किया जा सके, ठीक है, जिसे पराजित ना किया जा सके इसके लिए बताइए, तो अभी हम बताएं अपराजेय, ठीक है, जिसको पराजित नहीं किया जा सकता। जिसका कोई शत्रु नहीं जन्मा है, वाक्यांश के लिए एक शब्द बताइए, तो अभी हम बताएं आजात शत्रु, ठीक है, तो आजात शत्रु। और जिसे जीता ना जा सके अजेय, जिसे जीता ना जा सके, जीता ना जा सके क्या होता है? अजेय। जिसका शत्रु पैदा ना हुआ हो, एक शब्द, ये देखिए कितनी बार आया है, याद रखिए, लिखा भी, लिख लीजिए, ऐसे लिखा भी जाता है आजात शत्रु, नहीं तो आप भूल जाइए, आजात शत्रु। अपना मंतत्व साधने वाले के लिए एक शब्द, अपना मंतव्य तो मतलब ना अपना काम साधने वाले, तो जो कोई अपना काम साध लेता है फिर दूसरे को नहीं ध्यान देता, वो क्या होता है ये बताइए, स्वार्थी। ठीक है, स्वार्थी। चलिए बावन नंबर, जिसका उच्चारण ना किया गया हो एक शब्द, जिसका उच्चारण ही ना किया गया हो, तो उच्चारित है ना, चारित यही लिखा गया है, समुच्चारित होगा नहीं कि इसको तो हो किया जा चुका ये नहीं, मौन तो होगा नहीं, एकदम मौन, तरित ये तो होगा नहीं, तो ऐसे ही लगा दीजिए। ठीक, अनुच्चारित। वाक्यांश और उनके प्रयुक्त शब्दों के लिए युग्म। अब देखिए आपको दिख नहीं रहा होगा लेकिन मैं पढ़ देता हूँ। जो स्त्री अभिनय करे उसको अभिनेता नहीं अभिनेत्री बोला जाता, तो गलत है। जो व्याकरण जानता हो, तो जो व्याकरण जानता हो उसके लिए क्या होता है, व्याकरणिक, व्याकरणिक होता है। लेकिन व्याकरणिक ये क्या गलत लिखा, व्याकरण व्याकरण हो ये गलत है, ये ऐसे लिखा जाता है। इनका कहने का मतलब यही है, व्याकरण, उसको व्याकरण लिखा है या व्याकरणज्ञ बोला जाता है, ये, ये भी बोला जाता है व्याकरणज्ञ। आँखों से परे, तो आँखों से परने परे वाले के लिए क्या कहते हैं, परोक्ष। ठीक है, तो आँखों से परे के लिए परोक्ष कहते हैं, प्रत्यक्ष नहीं तो जो आँखों के सामने उसको, तो इसको परोक्ष या अप्रत्यक्ष। ठीक है, तो अप्रत्यक्ष या परोक्ष। ठीक है, और क्या लौट कर आया हुआ, तो लौट कर आया हुआ प्रत्यागत, तो ये आपका सही है। ठीक है, तो लौट के आया हुआ प्रत्यागत कहलाता है। अपरिणी अपरिणीत शब्द के लिए एक वांश, अपरिणीत किसे कहते हैं बताइए? अपरिणीत, तो अपरिणीत क्या होता है, जिसका विवाह ना हुआ हो। तो परिणीति चोपड़ा का विवाह हुआ है तो उनका उल्टा कर दीजिए, जिसका विवाह ना हुआ हो उसको अपरिणीत कहते हैं, जिसका विवाह ना हुआ हो उसको अपरिणीत कहा जाता है। निम्नलिखित किस वाक्यांश के लिए एक शब्द दुर्निवार, अभी हम कितनी बार बताए हैं दुर्निवार क्या होता है, तो दुर्निवार क्या होता है, जिसे दूर करना कठिन हो। तो ठीक है, याद रखिएगा, जिसे दूर करना कठिन है वो उसको दुर्निवार कहते हैं। ठीक है, तो जिसे दूर करना कठिन हो उसको दूर निवार कहते हैं। और जिसे जीत पाना कठिन हो उसके लिए क्या कहते हैं, दुर्जेय। ठीक है, दुर्जेय। ठीक है, तो जिसको जीता ही ना जा सके वो अजेय। ठीक है, इसमें जीता जा सकता है लेकिन थोड़ा सा कठिन है। ठीक है, ऐसे लिखा दूर है ना, थोड़ा सा कठिन है, तो जिसे दूर करना कठिन हो उसके लिए दूर निवार। छप्पन, युद्ध की इच्छा रखने वाले के लिए शब्द क्या है?
तो उसके लिए याद रखिए कैसे लिखा जाता है। ये तो लिखना वाला यू यू तुसु, तो यू यू तुसु ऐसे ही लिखा गया इंग्लिश में, है ना, तो ऐसे लिखा जाए यू यू तुसु, तो ऐसे याद रखिएगा यू यू तसु, युद्ध की इच्छा रखने वाला, ठीक है, यू यू तसु, जिसे अपनी जगह से अलग कर दिया गया हो। बताइए, जिसे अपनी जगह से अलग कर, तो विस्थापित नहीं कि यहाँ से जनसंख्या वहाँ विस्थापित हो गई, ठीक है, तो ऐसे होता है, तो, तो विस्थापित, अवस्थापित मत रखिएगा। अब बताइए यहाँ पे बुरे उद्देश्य के लिए की गई गुप्त मंत्रणा, कुछ लोग होते हैं ना बुरे उद्देश्य के लिए गुप्त मंत्रणा करते हैं, तो उसके लिए क्या, दुरभिसंधि, बहुत बार इंपॉर्टेंट है, इसको इम्पोर्टेंट लगा दीजिएगा क्योंकि बहुत बार पूछा गया है। तो दुरभिसंधि, तो दूराभि, तो दुरभिसंधि याद रखिएगा, दुरभिसंधि बुरे उद्देश्य के लिए कोई गई मंत्रणा। फिफ्टी नाइन सवाल जवाब बहस हुज्जत के लिए उत्तर के लिए एक शब्द, तो प्रत्युत्तर, तो मतलब सवाल दिए जवाब दिए, तो उसके उत्तर में प्रति अपना उत्तर दे दिए, तो यही होता सवाल जवाब बहस हुज्जत प्रति उत्तर। खोज करने वाला, इस वाक्यांश के लिए एक शब्द बताइए, खोज करने वाला, बताइए खोज करने वाले को, तो खोज करने वाले को क्या कहते हैं, अन्वेषक, याद रखिएगा खोज करने वाले को अन्वेषक कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं, अन्वेषक। निवेशक क्या कहते हैं, निवेश करने वाले को निवेशक कहते हैं, हाँ ठीक है। अनुपम कैसे कहते हैं, जिसकी उपमा ना हो, लिख देता हूँ, जिसकी उपमा, उपमा ना हो, ना हो, ठीक है, तो यही आपका रहेगा। इतना साठ क्वेश्चन हो गया, ठीक है। तो देखिए एक घंटा चार मिनट भले लगा, लेकिन जितने भी क्वेश्चन आप पढ़े होंगे सब आपको याद हो गए होंगे, ठीक है। तो अभी इसमें कम से कम पाँच छः वीडियो आएगा क्योंकि ढेर सारा है, तो ऐसा मैं बता दूंगा कि आपको वहाँ पे ये दस नंबर का क्वेश्चन आपको क्लियर। दूसरा सब्जेक्ट होता है तो पूरी बुक आपको पढ़नी पड़ती थी, यहाँ से आपको एक टॉपिक पढ़नी है वो भी सिंपल सिंपल, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको पसंद आएगा प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, हमको थोड़ा मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।